हेलो गाइज डिसकाउंट या सवर्ड यू नू वैरे वल इस वर्ड इस वर्ड से आप बहुत जारा वाकिफ हैं डिसकाउंट वर्ड है ना सुना तो हो गई और आपने मांगा भी होगा और या फिर नहीं मांगा तो आपने मांगते हुए ज़रूर देखा होगा आज मेरे छोटी से ये वीडियो आप सभी को बहुत बड़ा एक लैसे देने वाले गाई प्लीज वास्टिद दा एंड पूरा रास तक देखीगा चरे शुरू करते हैं बिसकली गाईस रिसेंटली आप वस वाकिं इस ट्रीट एंड मैंने एक छोटे से एक रिटेलर को देखा तो डोर टोर जाकर वो दर्वाजे दर्वाजे जाकर साडी या बरतन देखाते हैं कभी आपने सोचा है कि ये लोग कितनी महनत करते हैं इवन इपने धूप में उस भीना खाय पिए इवन इन वरी डिपूट वरी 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 मच एफट ये बहुत जारा एफट डालते हैं लोग और ये जो लोग हैं ये लोग उन्हें रोक कर उनका पूरा समान देखते हैं पूरा टाइम देते हैं जैस बिसकली अपने सारे समान को उन्पैक करते हैं उन्फोल्ड करते हैं उन्हें दिखाते हैं विद इस एक्सपेक्टेशन इस उमीद से कि इनका समान खरीद लिया जाएगा but why don't they understand उनको समझ क्यों नहीं आता कि basically the people of this area, people of this market are just waiting for the exhibition उन्हें तिर्फ प्रदरशनी चाहिए ये खरीदना नहीं चाहते you know what friends I feel very bad मुझे बहुत बुरा लगता है why do people behave in such way लोग इस तरह से behave क्यों करते हैं क्या लोगों को नहीं पता कि किसी के time की क्या value है एक salesman की भी अपनी कोई life है guys he has his own personality he is working since morning to evening he gets up in the morning you know what वो एक सोच, एक belief, एक trust के साथ खड़ा होता सुबह और इन्हों ready होता है, mentally और physically प्रिपेर करता है को जाएगा आज और मार्केट में प्रोड़क्ट बेज कराएगा but what happened how broken and how disappointed does he feel कितना बुरा और कितना निराश वो फिल करता है तो उसे blast पर चलता है किसको प्रोड़क्ट लोगों ने खरीदा नहीं उसके 2-3 घंटे लोगों ने किस से आम परवाद कर दिये just for exhibition, exhibition, exhibition देखने में, देखने में, देखने में that's fine एक time आता है कि उस सारे ladies और men jeans का जो भीड़ होता है जो लोगों का भीड़ है वोसे काये था भया हमें प्रोड़क्ट नहीं चाहिए या फिर secondary चीज क्या होते है discount, हमें discount चाहिए अगर आप नहीं दोगे हम प्रोड़क्ट नहीं लेंगे it is just an excuse guys, just understand अकर वो बंदा discount देना चलिए ठीक है, मैंने यह नहीं कहा क्या bargaining मत कीजिए, मोलभाव मत कीजिए just go for a little negotiation negotiation is important thing हो सकता है कि आप कहीं loss में जा रहे हो don't worry, but एक time तक कभी देखा है, sometime I feel when they are really saying rosy कसम खारा हो दी like मैं अपने बाल बच्चों कसम खारा हो दी मैंने सुबैसे sale नहीं की है just understand, when a person come at this verse, जब एक बंदा इस limit तक आ जाना, try to understand और उसके बाद भी आप उसको प्रड़क्ट नहीं खरीद रहे it means what, you had no genuine interest in his product you just wasted his time, the quality time जो सुबन्दे ने पूरी faith को ने believe डाल के आपको वो प्रड़क्ट दिखाया जो भरोसे से, वो सारा unfold, दुबारा से fold करेगा, pack करेगा, दुबार उठाएगा और दुबार अपने कंदे पर वो carry करता है अपने heavy weight को वो 5-10 kg के bundle को और दुबारा से एक next customer journey के लिए start हो जाता है okay, so just I am telling you, हो सकता है कि आप में से किसी के mom, dad या फिर किसी का brother, कोई भी परसन ऐसा काम करता हो he will be in sales, anyway what guys, ask them for a day, एक दिन पूछी how difficult is that to make a single sale for them उनके लिए एक sale करना, एक sale, I am talking about one, one, one unit sale करने कि उनको कितना effort डालना पड़ता है, कितना, कितना बोलना पड़ता है even जब सोचे कि जहां पर online marketing इतनी जारा hijack हो चुकी कर चुकी है कि market का बहुत बड़ा chunk, बहुत बड़ा share उनके हां से निकल चुका है and just understand, how heavy do they feel, how bad do they feel, how much do they have to survive उनने कितना struggle करना पड़ता है, इस industry में भी, okay I hope you will take a little lesson, बहुत important lesson लिया होगा आपने and please do not waste the time of all those local retailers, अगर आपको नहीं करीदना है, मत खरीदिये अगर आपको discount चाहिए, तो चाहिए, ठीक है, एक limit तक, जाइए बट वहाँ तक जाइए, जहाँ तक सामने को problem ना हो सामने वाला happily आपको product दे जाए, it is okay guys, हम लोग ऐसे भी charity नहीं करते है अगर किसी से समान लेते वक्त भी अगर हम इसा 2 रूब एक साट दे दे और everybody is there for profit man, कौन सा बंदा 2 रूपीस किसी 2 रूपीस में बेच देगा 20 किसी 20 में बेच देगा, no, it is not the market fundamental rule ऐसा क्या आप करेंगे क्या, क्या, क्या come on, कोई भी person इस market में profit कमाने के लिए ही बैठा है, simple thing, तो वो ही deserve that, because he's doing his hard work, he's putting his effort, you know what, वो person आपके कितने दूर तक कितने प्रोब्लम लेके आता, वो he does not tell you, he just give a pitch, वो आप सिर्फ सारे lecture अपने प्रड़क को लेकर देता है आपसे, ताकि he never express कि वो आप मेरी टेंशन करीदो, वो आपने प्रड़क को बिचन and that's fine, at least respect his hard work guys, okay, so pay for his hard work, अगर दो रुपए अजाद दे रहे हो, 20 रुपए, 10 रुपए के लिए आप नेगोशियाशन मत कीजिए, please be an open-minded and broad-minded man, come on, if you really wanna be something, please, be the best human being, that's all I want to actually say, I have made this video a lot of love, please share this video at large and tell to people in the world, please, strongly support my idea, thank you so much, bye-bye, and take care all